फटाक 30 सेकंड में खबरें। डाउनलोड कीजिए Tak App.
दिल्ली में कोरोना के मामलों में एक बार फिर से आज जबरदस्त इजाफा हुआ है। अब आंकड़े तकरीबन 14,000 के बियॉन्ड पहुंचने की संभावना आज बताई जा रही है। हमारे साथ इस वक्त एलएनजेपी हॉस्पिटल के मेडिकल डायरेक्टर डॉक्टर सुरेश कुमार हैं और इस वक्त हम इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि ज्यादातर लोग जो दिल्ली में हैं वो HOME ISOLATION में हैं, हॉस्पिटलाइजेशन रेट बहुत कम है। ऐसे में सर, जब हम देख रहे हैं कि 14,000 के आसपास कोरोना के केसेस आ रहे हैं 24 घंटे के अंदर, हॉस्पिटलाइजेशन 700 से अगर हम उसको माने कि 1000 के भी कम नीचे है, यानी कि ज्यादातर लोग जो हैं वो HOME ISOLATION में हैं, तो क्या डूज और डोंट्स होंगे जिन प्रोटोकॉल्स को फॉलो किया जाए जो लोग इस वक्त कोविड पॉजिटिव हैं और HOME ISOLATION में हैं उनके लिए और उनके परिवार वालों के लिए भी?
ये बहुत ही अच्छा आपका क्वेश्चन है, क्योंकि हमने देखा कि काफ़ी सारे लोग जो हैं, खास करके जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं जो HOME ISOLATION में हैं, उनको ये पता होना चाहिए कि कब उनको हॉस्पिटल में जाना है, क्या नहीं करना है। तो जो करना है, डूज हैं, वो मैं आपको बताता हूँ कि जो भी व्यक्ति HOME ISOLATION में है उनको सेल्फ मॉनिटर करना है ऑक्सीजन लेवल का। ऑक्सीजन लेवल सबसे महत्वपूर्ण है। ऑक्सीजन लेवल को आप पल्स ऑक्सीमीटर से डेली चेक कीजिए, दिन में चार बार कीजिए, और निश्चित रूप से यदि आपका सैचुरेशन 95 से ऊपर है तो आपको कहीं पर भी जाने की आवश्यकता नहीं है, आप सुरक्षित हैं और आपको घर पर ही रहना है। पर यदि आपका ऑक्सीजन सैचुरेशन 95 से नीचे जाता है, निश्चित रूप से आपको अस्पताल में जाना है और पैनिक नहीं होना है। दूसरा, यदि आपको वार्निंग साइंस को आपको समझना है कि यदि आपको जो फीवर है, हाई ग्रेड फीवर है, आपको बेचैनी हो रही है, आपको सांस फूल रहा है, आपको रेस्टलेसनेस है या ब्रीदिंग डिफिकल्टी है, निश्चित रूप से आपको अस्पताल में जाना है, डॉक्टर की सलाह लेनी है। इसके साथ साथ जैसे बच्चे हैं, बच्चे में यदि लूज मोशन है, हाई ग्रेड फीवर है, उनको अनइजीनेस है या उनको सीजर्स है या उनको पेट में तेज दर्द है, आपको तुरंत बच्चों के डॉक्टर से सलाह लेनी है। इसके साथ साथ जो नहीं करना है, क्या नहीं करना है आपको, ये सबसे महत्वपूर्ण है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको अनावश्यक रूप से दवाई नहीं लेनी है, सेल्फ मेडिकेट नहीं करना है, क्योंकि हमने पिछली बार देखा कि बहुत सारे लोग घर पे स्टीरोइड लेते रहे और उसकी वजह से ब्लैक फंगस की समस्या उत्पन्न हुई। तो सेल्फ मेडिकेट ना करें, जो भी दवाइयां हैं अपने डॉक्टर की सलाह से आप कंज्यूम कीजिए, अपना खुद का इलाज खुद मत करिए, डॉक्टर को जो ड्यूटी है डॉक्टर का काम करने दीजिए। सबसे महत्वपूर्ण है कि यदि आपका ये सोचेंगे कि रात का टाइम है और आप सुबह डॉक्टर को जाएंगे और आपको बहुत ज्यादा सेचुरेशन कम हो रहा है, 94 से नीचे हो रहा है सेचुरेशन आपका ऑक्सीजन का, आपको तुरंत रात या दिन इमरजेंसी में भी आपको एक कॉल कीजिए, आपको एम्बुलेंस तुरंत दिल्ली में सब जगह आपको एम्बुलेंस, हाँ, सेल्फ मेडिकेट नहीं करना।
सेल्फ मेडिकेट नहीं करना है उस कंडीशन में,
और यदि ऑक्सीजन सेचुरेशन फॉल होता है तो आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना है, इमरजेंसी सेवाएं ट्वेंटी फोर इंटू सेवन होती हैं।
तुरंत।
तीसरी बात जो महत्वपूर्ण है बच्चों में, कि बच्चों में हमने देखा है कि बच्चे जो काफ़ी सारा डिहाइड्रेशन होता है बच्चों में, तो बच्चों को यदि डिहाइड्रेशन का जो समस्या है तो घर पे भी आप उनको लिक्विड दे सकते हैं, तरल पदार्थ दे सकते हैं और पैरास्टामोल आप यदि बुखार है तो उनको दे सकते हैं। इसके साथ साथ बाकी दवाइयाँ आप डॉक्टर की सलाह से ही आपको देनी है, ये बहुत महत्वपूर्ण है।
पिछली बार ये भी हमने बहुत कंफ्यूजन देखा था कि स्टीम लें या नहीं लें, ये वाला सवाल, और साथ में जो लोग कोविड पॉजिटिव हैं, घर में हैं, उनको मास्क पहनना कितना जरूरी है और कितना डिस्टेंस मेंटेन रखना जरूरी है?
ये बहुत ही अच्छा आपका क्वेश्चन है स्टीम वाला। हमने देखा है कि बहुत सारे लोग आठ बार, दस बार और बहुत ज़्यादा टेम्परेचर की परवाह किए बिना स्टीम लेते हैं। उससे कई बार ये होता है कि एयरवे में इंजरी हो जाती है, नॉस्ट्रिल में इंजरी हो जाती है। आपको स्टीम दो बार लेनी है। टेम्परेचर 42, हमने देखा कि टेम्परेचर यदि आपका रेगुलेट होता है तो आपका स्मूदिंग रहता है और उससे फायदा होता है। अनावश्यक रूप से बहुत ज़्यादा हीटिंग आपको जो बहुत हॉट इंजरी हो सकता है, तो प्रॉपर उसका तरीका है स्टीम लेने का, और आप जो स्टीमर है वो यूज कीजिए और उसका आप टेम्परेचर आपके जो शरीर है उसके अनुसार आप उसको यूज कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप आठ या दस बार स्टीम लेने से आपको ज़्यादा फायदा नहीं होगा। मॉर्निंग, इवनिंग और bed time maximum three times आप स्टीम ले सकते हैं। स्टीम से आपका गले में निश्चित रूप से राहत होगी, सूदिंग सेंसेशन होगा और आपका जो गले में इन्फेक्शन है वो कम होगा। So steam is very good but it it should be taken properly.
Ji.
Next आपका क्वेश्चन था कि जो मास्क है, मास्क ही सबसे बड़ा सुरक्षा कवच है।
हम्म। घर के अंदर जो लोग जहाँ पे HOME ISOLATION ऑब्जर्व हो रहा है वहाँ
हेल्थ केयर वर्कर्स के लिए एन नाइन्टी फाइव जो मास्क है वो आवश्यक है, पर जो साधारण व्यक्ति हैं या जो भी हमने देखा है कि सिंपल मास्क है that is as good as other mask जो कि मार्केट में मिलते हैं। जो ट्रिपल लेयर मास्क है वही आप यूज कीजिए। यदि आप कपड़े का मास्क इस्तेमाल करते हैं तो कपड़े का जो मास्क है उसको आप डेली वॉश करना आवश्यक है। हमने देखा है कि बहुत सारे लोग हैं कि उसको बार बार यूज करते हैं और उसको साफ नहीं करते, तो उससे संक्रमण का खतरा रहता है। उससे कई बार हमने देखा है कि फंगस का इन्फेक्शन भी हो जाता है। हमने पिछली बार देखा कि ब्लैक फंगस का जो समस्या थी, कुछ लोग एक मास्क को पाँच पाँच दिन, सात सात दिन बिना उसको वॉश के यूज कर रहे थे, तो वो भी एक रिस्क फैक्टर रहता है। आप डेली उसके कपड़े को यदि मास्क आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो डेली उसको साफ करना साबुन के साथ बहुत ही अनिवार्य है।
जी सर, ये सवाल इसलिए भी मैं पूछ रहा था क्योंकि नया वेरिएंट है, ओमाइक्रॉन का वेरिएंट है, तो ऐसे में क्या आप अगर प्रेफरेबिलिटी को देखें, सबसे पहले क्या एन नाइन्टी फाइव होगा, थ्री प्लाई होगा, ये जो नॉर्मल कपड़े के मास्क हैं या कई लोग गमछी लपेट लेते हैं, महिलाएं साड़ियों से अपना चेहरा ढक लेती हैं, क्या अप्रोप्रिएट है इस वक्त?
सो देखिए, बेस्ट जो अभी स्टडीज आई हैं उसमें ये देखा गया कि जो ओमिक्रॉन है वो एन नाइन्टी फाइव से ज़्यादा बेहतर प्रोटेक्शन होता है, पर N ninety five is mainly used by the doctor, nurses और जो कि फर्स्ट लाइन वो हैं, फ्रंट लाइन वर्कर हैं।
हमने देखा है कि ज़्यादातर जो स्टडीज़ हुई हैं उसमें जो बाकी की मास्क हैं वो भी काफ़ी अच्छे प्रोटेक्टिव होते हैं, क्योंकि ये ओमिक्रॉन है, ये तेज़ी से फैलता है, तीन गुना ज़्यादा डेल्टा से फास्ट है। तो आप अपने आप को कभी भी मास्क को उतारना नहीं है, सबसे महत्वपूर्ण है कि उसको सही तरीके से आपको लगाना है। तो प्रॉपर उसका जो माउथ और नोज वो दोनों कवर होना चाहिए। यदि आपने नीचे नाक को बाहर निकाल दिया और मास्क गले में लटका लिया तो उसका कोई फायदा नहीं है। सो पूरे टाइम जब भी आप घर से बाहर निकलें प्रॉपर तरीके से मास्क को अवश्य लगाएं।